सरोकार दर्ज की जा रही है जहरीली हवा आखों में परशानी की वज़ा बन रही है इसकी वज़ा से शुरुआत में आखों में जलन और खुजली जैसे लक्षट सामने आ रही है इस खबर पर जादा जानकारी के लिए आमेठी से हमारे समवादाता विरेंदर तिवारी हम से जुड़ेंगे विरेंदर जहां एक तरब बीमारियां तेजी से पाउं पसा रही है वहीं प्रदूसर का खत्रा बढ़ता जा रहा है क्या वज़ा है प्रदूसर इतनी तेजी से बढ़ रहा है जी मैं आपको बिल्कुल बता दूब जिस तरीके से प्रदोसड फैल नहीं है जिस तरीके से चाहिए वो बुजुर्ग हो चाहिए वो मैला हो कोई भी हो उनको वीमारी एक जैसे सास की बीमारी हो गई वो लगातार बढ़ती जा रही है लोगों की अगर जैसे प्रदोसड की यही कारण होता है लोग अपनी निकालते हैं जो प्रदूशन का एक तर बढ़ता ही जा रहा है कम होने का नाम नहीं है आप अमेठी में हैं वीरेंद्र वहां कैसी इस्थिती है एक तरफ देंगू भी तेजी से फैल रहा है दूसरी तरफ प्रदूसर का खत्रा है कैसी वहां इस्थिती बनी हुई है जिस तरह नगर निगम को निर्देश दिया गया है डेंगू को देखते हुए चाहे वह एंटी लार्वा की छिड़काओं के लिए या फॉगिंग की बाद तो वहां इस किस तरीके से काम किया जा रहा है आज जी आपको में बिल्कुल बता दूँ कि जिस तरीके से इंटरलाग की करवाई से फॉगिंग की हो तो गाओं गाओं में जाके हर बलाग से जाके गाओं में छिड़काओं करवाया जा रहा है और लोगों को जागरूप भी किया जा रहा है और गाओं में साब सफाई का नाली की सफाई हो और गंदगी जो रख रखाँ जा वो ग्राम परधान हो या कोई भी सक्कारी हो सब एकदम मुस्ताद है और इस पे एक नियंतर रखने की कोशिश की जा रहा है जिस तरह से संक्रमण फैल रहा है फिर चाहे वो पॉल्यूशन हो या फिर डेंगू हो या तमाम तरह की बिमारिया अस्पतालों में कैसी बिवस्था की गई है जी आपको मैं बिल्कुल बता दूँ कि डेंगू को लेकर प्रसासा निस्ता मुस्तेज है कि वो सीसी हो या जिला अस्पतालों अस्पतालों में आप अगर जाएंगे तो वहाँ पे एक डेंगू वार्ड बनाया गया है जहां पर मरीजों को रखने के लिए एक प्राइबेट रूम बनाया गया है जिसमें आठ से दस बेड होते हैं उसमें अच्छरदानी का और उसमें साफसफाई का भी से ध्यान रखा जाता है कि कहीं लग कहीं अगर पेंगू के मरी जाते हैं तो तुरन उनको एड्मिट करा जा और उनका अच्छे सच्छे उपचार किया जाए रोग के बावजूद भी किसान पराली जला रहे हैं जिसे कहीं ने कहीं पॉल्यूशन बढ़ रहा है इसके लिए क्या कुछ किया जा रहा है आप आपको मुल्ट करते हैं परसासन कहीं न कहीं इस पे मुस्तहिज नज़र आ रहा है रोपने के लिए धनेबाद वीरें्ज़ टमाम जानकारियों के लिए उत्तर भारत में ठंडी हवाओं के साथ साथ पॉल्यूशन ने लोगों का जीना दुस्वार कर दिया है लगातार पॉल्यूशन की मार जेल रहे हैं लोग जिससे लोगों को खुली हवा में सांस लेना भी मुश्किल हो गया है जहरीली हवा आखों में परिशानी की वज़ा बन रही है इस खबर पर जादा जानकारी के लिए प्रियागराज से समवादाता पवन पटेल हम से जुड़े हैं पवन जिस तरह एक तरफ बीमारिया पैर पसा रही हैं वहीं दूसरी तरह पोलियूशन का खत्रा बढ़ता जा रहा है क्या वज़ा है इतनी तेजी से पॉल्यूशन बढ़ रहा है? जी बिल्कुल महीरू जिस तरीके से प्रियागराज में लगातार जो प्रदूशन की इस्तिति है वो बढ़ती जा रही है अगर प्रियागराज की माने है तो प्रियागराज के दो तीन ऐसे अस्थान है जो चिन्नित कीएगे जहां पर काफी मात्रा में प्रदूशन की जो आईक्यू लेबल वो बढ़ा हुआ है अगर बात की जाए कि यहां पर साफसफाई आने चीजों की जो बेवस्ता हैं और जिस तरीके जो तस्वीर है क्योंकि लगातार जब डेंगू के मरीज बन रहे है तो ऐसे में एक तरफ जहां लोग बीमारियों से परिशान हो रहे है वहीं जिस तरीके से जो प्रदूशन ह वो बढ़ता हुआ नजर आ रहा है और सरदियों की सुरुवात होती है प्रियागराज में जो प्रदूशन है वो जो है काफी बढ़ता हुआ नजर आ रहा है अगर ग्रामीड छेत्रों की बात करें तो ग्रामीड छेत्रों में सरकार ने हाला कि रोक लगाई है पराली को ज प्रदूसर बढ़ाने में बड़ा कारण बनते हैं जी मेवरी पावल जैसा अभी आपने कहा कि ग्रामीर शेत्रों में रोग के बावजूद भी पराली जला रहें किसां तो इस पर एक्षन कब लिया जाएगा चुकि प्रियागराज एक बड़ा शेहर माना जाता है और यहां पर काफी मातरा में ग्रामीर शेत्र जो है वो बड़ी संख्या में लोग वहाँ पर हैं और जहां पर जो किसान है वो काफी हद तक चुकि प्रियागराज के कई ऐसे अस्थान है जहां पर खेती जो है बड़ी जाला कि कई ऐसी जगह की तस्वीरें भी सामने आई हैं जहां पे किसानों गौरा पराली जल आई गई है। कि वहाँ पहला जिकारियों को जानकारी तक नहीं मिल पाती है और जब तक उनको जानकारी मिलती है तब तक कहीं जाके पराली जल चुकी होती है तो प्रदूसर बढ़ने का एक जोग से बड़ा कारण है वो कहीं ने कहीं ये सामने आ रहा है और दूसरा जो सड़कों पर चल रहा है दगगामाह वहां ने लगा तारा उस पर अभी तक बात की जाया अभी मौझूदा समय की तो मौझूदा समय याता यात महा चलना और ऐसे चहर के अंदर प्रसाटन के द्वारा याता यात महा चला जा रहा है गाडीयों में चेकिंग क जा रही है लेकिन अगर सड़कों की बात की जा तो सड़कों पर लगाता डगा माहड वह दूसरी तरफ देंगू भी तेजी से पाउ पसाँ रहा है तो प्र्यागराज में अभी कैसी इस्थिति है हाला कि अगर डेंगू की बात की जाए तो प्रयागराज में डेंगू की जो इस्तिती वो कहीं ने कहीं थोड़ी सी इस्तिन नजार आ रही है लेकिन अगर मरीजों की संख्या की बात की जाए तो मरीजों की संख्या इस समय एक हजार के पार है हाला अगर मौतों की बात की जाए तो मौतों में करीब इस समय 6-8 मौतों की जो है वो अरकाजकारी करूप से पुष्टी हुई है लेकिन जिस तरीके से लगाता जो डेंगू के मरीजों की संखिया है वो सामने आ रही है वो कहीं ने कहीं एक चिकित सा विभाग के लिए चुनावती भरा तस्वीर सामने आ रही है क्योंकि लगाता जो डेंगू के मरीज है वो कहीं ने कहीं सामने आ रहा है अगर अस्पतालों की हालत देखी जाए तो अस्पतालों में इस समय ओपीडी में जो मरीजों की संख्या है वो कहीं ने कहीं प्रदूसर्ण भी उनके स्वास्थ में असर कर रहा है और एक चिंता का विशाद बन सकता है क्योंकि लगातार जब ग्रामीर छेत्रों में पराली जलाने की खबरे सामने आ रही है और सहरों में लगातार डगा मार वाहन फराटा भर रहा है तो कहीं ने कहीं एक बड़ा विशा है और इस पर आला दिकारियों को जाच करनी चाहिए इस पर रोक लगानी चाहिए और डग भी मरीज तेज़ी से बढ़ रहे हैं तो इसको लेकर किसी बेवस्ता की गई है लिखाता कि दाये तो हम अभी तक किसी भी मरीज ने ऐसी कोई यहां पर परशानिय का पर्शानी अपनी नहीं साजा किया कि इंको अथा की उप्र मीजों की बड़ती संखिया वह नहीं लोगों क छो आच्छे हैं वाहाँ साथे जो लोग है वो परिशान है यहां के लोग ऐसा भी परिशान है कि कोई लखनाओ के लिए बागता है तो कोई दिल्ली के लिए तो इसे में कहीं यह कहीं नहीं जो आजा आजा सकते हम आज़ा जा भुड़ रही कानपूर से हमारे साथ समवादाता अनियर जूड़े हैं अनियर लगातार प्रेदूसर का खत्रा बढ़ता जा रहा है एक तरब डेंगू भी तेजी से पाउं पसार रहा है कानपूर में कैसे सिती देखने को मिल रही कानपूर का इसा है कि अधिकारी जगह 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 जो काम कराते हैं उसकी वाटसप गूरूप पर फोटो में डाल देते हैं और अपनी पीट खुद अत्तपात लेते हैं लेकिन कहीं न कहीं आम जनता के लिए काफ़ी सोचने वाला वीज़ा है और डो سबीत हो रहा है और लगात तार पेदूशन केशलते हैं आदमी बीमार होता चला जा रहा dynasty वतातों कि कानपूर में जगे जगे पे गड़े और जो इस टाइम गंगा का सभाई का प्रयूजना का काम चलना है और जो पाइब लाइन डाली जा रही है इससे पूरा कानपूर लगब खुदा पढ़ा है पुरे कानपूर खुदने से कंडिशन यह है कि पहली चीज तो आम प्रदुशरा का एक सिर्प कारण है कि जो वाहन है वाहनों के समय के चलना हुआ है और इसके लाएबर कानपूर के गंदगी यह भी गहल पाहन है जो वाहन हैं, वाहनों का समय से चेक ना होना, हलाकि याता यात मा चलना है, याता यात मा के चलते भी, कहीं न कहीं जो कानपूर आर्टीयो है, वो भी सुस्त पड़ा हुआ है, सिब याता यात मा कानपूर पुलिस के लिए और आर्टीयो के लिए सिब एक माह के रूप में मन और जो दूरी का ही देखने में असमर्थ रहते हैं इसके लावा जब अधिकारियों से बात की जाया तो अधिकारियों कहना होता है अनिल जैसा कि आपने बताया कि यह आतायात भारी संख्या में चल रहा है जिसमें टेजी से धुआ निकलता है और ऐसा भी है कि रोग के बावजूद भी पराली जलाई जा रही कई वज़ा है जिससे प्रिदूसर बढ़ रहा तो इस पर एक्शन कब लिया जाएगा जी पराली भी एक बहुत बड़ा विसे है इस प्रिदूसर बढ़ने के मामले में हाला कि मैंने जैसा कभी बताया कि अधिकारी खुद अपनी पीर थत्तपा ले रहे हैं कि प्रिदूसर कानपूर में ना के बराबर है अगर मीटरों से नापा जाए और कानपूर आयाइटी प्रिदूसर बहुत जादा है कानपूर में लेकिन अधिकारी बिल्कूल विसे इन सब चीजों को सुद लेने को तयार नहीं जिसके चलते ही वह बैसे भी डेंगू की महामारी भारी कानपूर में चल लए हैं लगभग 600 से उपर केस प्रॉस कर चुके हैं और लेकिन अधिकारियों की बात करें तो अधिकारियों को हिसाब से सारी चीजे बेवरस्ता विल्कुल पुक्ता हैं और कागजों पे पूरी कारव विल्कुल सा चलते ही लोग पेपरों पर तो सारी चीजे अच्छा दिखा देते लेकिन जब मिनिस्टर पर दिखा जाएं तो सारी चीजे सून नहीं है कि धन्यवाद निल तमाम जानकारियों के लिए प्रेदूसर का खत्रा दिन बादिन बढ़ता जा रहा है खुली हवा में भी सास लेना मुश्किल हो गया है पता दें प्रेदूसर से जहरीली हवा से आँखों में परशानी और खुजली की वज़ा बन रही है बता दें प्रेदूसर के बीच कहरे ने भी दस तक दे दी है अब तक के लिए इतना ही देज़ुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे है प्राइम टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार रादी निती सच